हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे inheritance of Two Traits पे। ये एक टॉपिक है Inheritance का। तो आज हम ये डिस्कस करेंगे जिसमें एक लॉ आता है जिसे हम कहते हैं law of independent assortment. तो पहले हमने मोनो Dihybrid cross को देखा और उसमें मेंडल ने जो लॉ दिया था वो लॉ था लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, जो कहता है कि जो गैमीट्स हैं वो आपस में, जो फैक्टर हैं यानी जो अलील हैं वो आपस में सेपरेट हो जाते हैं। जब गैमीट बनते हैं तो हर एक गैमीट को एक नया, एक अलग ही फैक्टर मिलता है, यानी कि एक अलग अलील मिलती है एक जीन की। तो अब हम inheritance of Two Trait को डिस्कस करेंगे, जिसमें हम ये जानेंगे कि दो अगर कैरेक्टर्स हो और दो कैरेक्टर आपस में साथ एक ऑर्गेनिज्म के अंदर मौजूद हो तो वो आपस में वो किस तरह से ट्रैवल करेंगे, वो किस तरह से पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग के अंदर जाएंगे, यानी कि Inheritance किस तरह से होगी उनकी, और दो ट्रेट्स आपस में किस तरह से बिहेव करते हैं। मेंडल ने सबसे पहले सिंगल ट्रेट को स्टडी किया और जब उसका जो सिंगल ट्रेट की स्टडीज़ हैं वो कामयाब हो गई, तो उसको जब सक्सेस मिली सिंगल ट्रेट की स्टडीज़ में, तो उसने क्या किया, अब उसने दो ट्रेट्स या फिर दो से ज़्यादा ट्रेट्स को डिस्कस करना शुरू किया। तो जब उसने ऑब्ज़र्व किया दो या दो से ज़्यादा ट्रेट्स को, तो उसने जो क्रॉसेस परफॉर्म किए, जो हाइब्रिडाइजेशन परफॉर्म की, उसे हम कहते हैं Dihybrid cross. Dihybrid cross किसे कहते हैं? ऐसा क्रॉस जिसमें हम एक ऑर्गेनिज्म के अंदर दो जो है वो कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स को ऑब्जर्व करें और दो कंट्रास्टिंग कैरेक्टर वाले ऑर्गेनिज्म को हम आपस में क्रॉस करवाएं, जिससे हमें जो ऑफस्प्रिंग मिलेंगे उनके अंदर हम उनका रेशो देखें तो वो रेशो होगा डाई, Dihybrid रेशो, और ऐसे क्रॉसेस जो हैं, ऐसी क्रॉस पॉलिनेशन, वो Dihybrid cross कहलाते हैं। तो मेंडल ने स्टडी किया दो ट्रेट्स को और Inheritance का पैटर्न फाइंड आउट करने के लिए, inheritance of pattern of different traits in organism at the same time, यानी कि एक ही टाइम पे अगर एक से ज़्यादा कैरेक्टर जो ऑर्गेनिज्म के अंदर मौजूद हैं, क्योंकि एक ऑर्गेनिज्म के अंदर सिर्फ एक एक कैरेक्टर नहीं होता, एक से बहुत ज़्यादा कैरेक्टर मौजूद होते हैं। तो अगर हम किसी दो कैरेक्टर्स को ले लें और उन दो कैरेक्टर्स को हम देखें कि किस तरह से वो पेरेंट से ऑफस्प्रिंग के अंदर ट्रैवल कर रहे हैं, ऑफस्प्रिंग के अंदर वो दोनों किस तरह से जा रहे हैं, तो ये कहलाएगा inheritance of Two Traits. तो अब यहाँ पर दो ट्रेट्स की हम बात करेंगे। अब इनमें क्या है कि आपने ये देखना है कि अगर आप दो प्लांट्स को ले रहे हैं तो दोनों प्लांट्स के अंदर वो दो कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स मौजूद होनी चाहिए। सपोज़ कि अगर हम एक ले रहे हैं हाइट की, तो हाइट के अंदर एक प्लांट जो है वो टॉल होगा तो दूसरा शॉर्ट होना चाहिए, यानी कि दो कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स होने चाहिए उन दोनों के अंदर। दूसरा, अगर हम सपोज सीड शेप की ले लेते हैं तो अगर एक जो है वो राउंड सीड प्रोड्यूस कर रहा है तो दूसरा जो है वो रिंकल सीड प्रोड्यूस करना चाहिए, यानी कि डिफरेंट, दो डिफरेंट कैरेक्टर उनके अंदर मौजूद होने चाहिए, तब जाके ये हम क्रॉस परफॉर्म कर पाएंगे। तो इस तरह से मेंडल ने पी प्लांट लिए जिनके पास दो कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स थे, दो वैरायटीज़ थी कंट्रास्टिंग वैरायटीज़, और उन पे उन उसने जो है वो क्रॉस परफॉर्म किया जिसे हम Dihybrid cross कहते हैं। और जो रेशोज़ उसने इस Dihybrid cross के अंदर हासिल किए, जो ऑफ स्प्रिंग के रेशोज़ थे, वो रेशोज़ Dihybrid रेशो कहलाते हैं। तो सबसे पहले जो हमने डिस्कस किया था वो था मोनो Dihybrid cross. अब हम Dihybrid cross की बात करेंगे। Mendel chose pure tall plant और जो कि राउंड सीड प्रोड्यूस करता था। मेंडल ने क्या किया, एक प्लांट को चूज़ किया जो कि पी प्लांट था, वही सेम प्लांट था, लेकिन इसमें एक, इसने जो दो प्लांट्स लिए थे उसमें से एक जो था वो टॉल प्लांट था और वो क्या करता था, राउंड सीड प्रोड्यूस करता था। तो ये था टॉल एंड राउंड प्लांट। दूसरा आपके पास वो प्लांट था मेंडल के पास जो कि प्योर था, प्योर ड्रॉफ था, यानी कि वो शॉर्ट था, तो उसके लिए हम स्मॉल टी लिखेंगे, और वो रिंकल सीड प्रोड्यूस करता था तो उसके लिए हम स्मॉल are लिखेंगे। तो ये एक आपके पास था कैपिटल टी और कैपिटल आर, जबकि दूसरा आपके पास था स्मॉल टी और स्मॉल are. तो ये दो प्लांट्स मेंडल ने लिए और दो, दोनों प्लांट्स को आपस में क्रॉस करवाया बाय आर्टिफिशियल मीन्स। तो उसके बाद उसने देखा कि पहली जो एफ वन जनरेशन आई, एफ वन जनरेशन के अंदर हमेशा डोमिनेंट एक्सप्रेस करता है, ये आपको पहले ही पता है। तो इसके अंदर जो डोमिनेंट था यानी कि टॉल कैरेक्टर और राउंड कैरेक्टर, ये जो प्लांट था टॉल और राउंड वाला ये डोमिनेंट था, तो इसने एफ वन जनरेशन के अंदर इसको सारे प्लांट्स टॉल मिले और वो राउंड सीड प्रोड्यूस करते थे, यानी कि टॉल और राउंड सारे प्लांट्स मिले उनको एफ वन जनरेशन के अंदर। तो अब ये वही हुआ जो कि होना चाहिए था। तो पहले हमारे पास ऐसा ही होता है, मोनो Dihybrid cross के अंदर भी ऐसा होता है और Dihybrid cross के अंदर भी पहले एफ वन जनरेशन के अंदर ऐसा ही होता है। तो उसके बाद एफ वन के जो ऑफ स्प्रिंग हैं उनको हम अगर सेल्फ पॉलिनेशन कराएं, यानी कि एफ वन के जो ऑफ स्प्रिंग हैं उनको हम आपस में ही क्रॉस करवाएं, तो फिर आपके पास जो रेशो आता था वो आपके पास थ्री रेशो वन था, और उसके अंदर थ्री जो है वो डोमिनेंट कैरेक्टर वाले और वन जो है वो रिसेसिव कैरेक्टर वाला प्लांट आता था। तो ये आपके पास मोनो Dihybrid cross के अंदर रेशो था थ्री रेशो वन। लेकिन यहाँ पर इसने क्या किया कि अब these results infer perhaps these two traits in uh, assorted traits of the plants are dependent on each other during the inheritance because only one of them parental combination in F1 is generation. तो अब इसने क्या किया, इसने ये देखना चाहा कि अगर आपके पास जो प्लांट्स प्रोड्यूस हुए हैं एफ वन जनरेशन के अंदर वो सारे ये प्लांट्स हैं, यानी कि टॉल और राउंड प्लांट्स हैं, तो क्या ये टॉल और राउंड जो कैरेक्टर हैं, दो कैरेक्टर हैं, एक है टॉल कैरेक्टर दूसरा है राउंड कैरेक्टर। तो ये दो जो कैरेक्टर हैं, एक हाइट का कैरेक्टर है, दूसरा किसका है, दूसरा आपके पास सीड शेप का कैरेक्टर है। तो ये दोनों कैरेक्टर क्या एक दूसरे पर डिपेंड कर रहे हैं? अगर आपके पास ये टॉल वाला और शॉर्ट वाला ये एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे हैं, एक दूसरे से असॉर्टेड हैं, इसके लिए मेंडल ने वर्ड यूज़ किया है असॉर्टेड।
असॉर्टेड का मतलब है एक दूसरे से जुड़े हुए। तो अगर ये दोनों कैरेक्टर एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे तो ये जिस भी एक बच्चे के अंदर जाएंगे, जिस भी ऑफस्प्रिंग के अंदर जाएंगे, तो ये साथ जाएंगे। तो अगर ये साथ जाएंगे तो वो जो प्लांट्स प्रोड्यूस होंगे वो सारे क्या होंगे, टॉल और राउंड। लेकिन अगर ये एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं हैं, मतलब कि असॉर्टेड नहीं है, तो हो सकता है कि इसमें ये टॉल वाला जो है ये अलग चला जाए, किसी राउंड वाले के साथ नहीं बल्कि किसी रिंकल वाले के साथ, और आपको एक ऐसा प्लांट मिले जो कि टॉल और रिंकल्ड हो, टॉल और राउंड ना हो, टॉल और रिंकल्ड हो, यानी कि वो पेरेंट की तरह ना हो, वो बीच में से कोई और चीज़ उसके अंदर मिल जाए, यानी कि वो आपके पास एक अलग कॉम्बिनेशन हो जाए अलील का। यहाँ पर टॉल और रिंकल जो है ये अलील का वही कॉम्बिनेशन नहीं है जो कि आपके पास पेरेंट के अंदर मौजूद था, लेकिन ये यहाँ पर एक नया कॉम्बिनेशन है अलील्स का। तो इस तरह से अगर वो आपस के अंदर जुड़े हुए हैं तो फिर वो आप एफ वन जनरेशन के अंदर सारे वही प्लांट्स प्रोड्यूस करेंगे जैसे कि पेरेंट्स थे, पेरेंटल कॉम्बिनेशन उनको मिलेगा। लेकिन अगर वो आपस में जुड़े हुए हैं नहीं हैं तो फिर आपको वो नहीं मिलेंगे, यानी कि पेरेंटल कॉम्बिनेशन नहीं मिलेगा। यानी कि अगर फैक्टर्स आपस में असॉर्टेड हैं, फैक्टर्स अगर आपस में असॉर्टेड होंगे या अलील एक दूसरे पे डिपेंड कर रही होंगी तो फिर आपको पेरेंटल कॉम्बिनेशन ही मिलेंगे। लेकिन अगर असॉर्टेड नहीं होगी तो फिर आपको पेरेंटल कॉम्बिनेशन नहीं मिलेंगे और कुछ डिफरेंट कॉम्बिनेशंस भी आपको वहाँ पर मिल सकते हैं। तो ये फाइंड आउट करने के लिए, यानी कि ये दो अलील एक दूसरे पे डिपेंड कर रही हैं या फिर नहीं, ये फाइंड आउट करने के लिए उसने एफ वन जनरेशन को आपस में क्रॉस करवाया। अब एस एफ वन जनरेशन की जब सेल्फ पॉलिनेशन हुई तो फिर देखें क्या मिला हमें। When he left the members of F one generation in self pollination they get their offspring. तो उसने जब ऑफस्प्रिंग मिले किसके, एफ वन जनरेशन के, यानी कि एफ टू जनरेशन जब उसको मिली तो इसने देखा कि some new combination which are different from parental combination, कुछ न्यू कॉम्बिनेशन इसको मिले जो कि पेरेंटल कॉम्बिनेशन से डिफरेंट थे। जैसे कि some tall plants can produce wrinkle seed. जैसे कि आपके पास आपने शुरू के अंदर जब प्लांट्स को लिया था तो उसके अंदर जो टॉल प्लांट था वो कौन से सीड प्रोड्यूस करता था, वो राउंड सीड प्रोड्यूस करता था। लेकिन अब यहाँ पर ऑफस्प्रिंग के अंदर कुछ ऐसे भी प्लांट्स आए हैं जो कि टॉल प्लांट हैं और वो कौन से सीड प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो रिंकल सीड प्रोड्यूस कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पर कैपिटल टी और स्मॉल are वाले प्लांट्स। तो ये कुछ नए प्लांट्स हैं जो कि पेरेंट के बिल्कुल डिफरेंट हैं, पेरेंट ऐसे बिल्कुल नहीं थे। या तो वो अगर ड्वार्फ था तो वो राउंड सीड नहीं प्रोड्यूस करता था, वो कौन से रिंकल सीड प्रोड्यूस करता था। तो अगर यहाँ पर आपके पास ये टॉल है तो इसे राउंड सीड प्रोड्यूस करने चाहिए, लेकिन ये कौन से प्रोड्यूस कर रहा है, ये रिंकल सीड प्रोड्यूस कर रहा है। तो कुछ नए कॉम्बिनेशन यहाँ पर मिल रहे हैं। Are some dwarf plants can produce round seed, या फिर कुछ ड्वार्फ प्लांट्स थे यानी कि स्मॉल टी थे जो कि राउंड सीड प्रोड्यूस कर रहे थे, यानी कि स्मॉल टी के साथ कैपिटल आर आ रहा था। तो ये भी एक नया कॉम्बिनेशन था जो कि पेरेंट से बिल्कुल अलग था। पेरेंट जो है वो किस तरह के थे, वो स्मॉल टी के साथ स्मॉल are था, यानी कि वो अगर ड्वार्फ है तो फिर वो रिंकल सीड प्रोड्यूस कर रहा था। तो ये पेरेंटल कॉम्बिनेशन था, लेकिन यहाँ पर आपको एक डिफरेंट कॉम्बिनेशन मिला जो कि पेरेंट के अंदर बिल्कुल नहीं था। तो ये ऐसे डिफरेंट कॉम्बिनेशन आप किस तरह से मिले और क्यों मिल रहे थे, इसको एक्सप्लेन करने के लिए मेंडल ने एक लॉ दिया है। लेकिन उससे पहले हम इस क्रॉस को देखेंगे कि ऐसे आपके पास ये प्लांट्स क्यों मिल रहे हैं। तो अगर आप इनके जीनोटाइप के हिसाब से देखेंगे और उनको क्रॉस करवाएंगे तो फिर आपको इजीली पता चल जाएगा कि किस तरह से ये प्लांट्स आए हैं आपके पास। तो सबसे पहले आपके पास पेरेंट है जो कि पी वन है, और ये पेरेंट क्या है, ये टॉल प्लांट है जो कि राउंड सीड प्रोड्यूस करता है। तो अब देखें, सबसे पहले जब हम अलील को लेते थे तो अगर आपके पास एक टॉल कैरेक्टर है तो उसके लिए हम दो अलील लेते थे, क्योंकि एक पेरेंट के अंदर, एक इंसान के अंदर या फिर किसी भी डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म के अंदर एक कैरेक्टर के लिए जो है वो दो अलील होती हैं। तो अगर आपके पास हाइट का कैरेक्टर है तो उसके लिए दो कैपिटल टी हो सकते हैं, या फिर वो कैपिटल टी स्मॉल टी हो सकता है, या फिर वो स्मॉल टी स्मॉल टी हो सकता है। तो ये दो अलील होती हैं हर एक कैरेक्टर के लिए एक ही ऑर्गेनिज्म के पास। तो अगर यहाँ पर हम यहाँ पर टॉल के लिए देखें तो इस प्लांट के पास क्या होगा, कैपिटल टी कैपिटल टी, क्योंकि ये प्योर टॉल प्लांट है। और अगर ये राउंड सीड प्रोड्यूस कर रहा है तो इसके पास राउंड के लिए भी दो अलील होंगी जो कि होंगी ये आर और R, capital R capital R. तो क्योंकि यहाँ पर आपके पास दो, आप दो दो कैरेक्टर को या दो ट्रेट्स को यहाँ पर ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो आप दोनों के लिए दो दो जो है वो अलील लेंगे, जिसकी वजह से आपके पास टोटल एक ऑर्गेनिज्म के अंदर चार अलील आपको देखने को मिलेंगी। तो दो अलील जो है ये हाइट के लिए और दो अलील किसके लिए हैं, ये सीड शेप के लिए हैं। तो इस तरह से आपके पास यहाँ पर ये एक ऑर्गेनिज्म शो होगा। उसके बाद जब इसके स्पर्म बनेंगे, यानी कि इसके जो गैमीट्स बनेंगे, वो गैमीट्स फिर से क्या होंगे, उनके अंदर दो जो है वो क्या होंगे, दो इनके अंदर अलील मौजूद होंगी। तो यहाँ पर कौन से गैमीट बनेंगे, एक आपके पास ये कैपिटल टी या फिर ये कैपिटल टी, कोई भी एक कैपिटल टी जो है वो आ जाएगा। यहाँ से एक आर आएगा कोई भी, या स्मॉल are, या यहाँ पर स्मॉल are नहीं है तो सिर्फ कैपिटल आर भी आएगा। अब यहाँ से ये दूसरा कैपिटल टी और ये दूसरा कैपिटल आर, तो यहाँ पर फिर से क्या होगा, ये कैपिटल टी और कैपिटल आर, तो ये आपके पास इसके गैमीट्स बनेंगे। तो यहाँ पर गैमीट्स के अंदर भी क्या होंगे, दो अलील होंगे, एक जो है हाइट के लिए और एक किसके लिए, एक सीड शेप के लिए। तो यहाँ पर इस तरह के गैमीट्स बनेंगे इस फर्स्ट वाले प्लांट के साथ। तो टॉल और राउंड प्लांट है, इसके लिए हम इस तरह से लिखेंगे कैपिटल टी कैपिटल टी और कैपिटल आर कैपिटल आर। इसके जो गैमीट्स बनेंगे वो सारे गैमीट्स इसी तरह के होंगे। यहाँ पर एक गैमीट नहीं बनेगा, लेकिन गैमीट के एक टाइप होगा, यानी कि एक किस्म के गैमीट यहाँ पर बनेंगे। सारे गैमीट जितने भी बनेंगे वो इस तरह के होंगे। तो अब ये फर्स्ट प्लांट से आपके पास ये गैमीट्स आ रहे हैं। उसके बाद सेकंड प्लांट है ड्वार्फ प्लांट, जो कि क्या प्रोड्यूस करता है, वो रिंकल सीड प्रोड्यूस करता है। तो यहाँ पर ये रिंकल जो है इस तरफ से चला गया। अब ये रिंकल सीड यहाँ पर प्रोड्यूस कर रहा है। इसके लिए जो जीनोटाइप होगा वो ये होगा स्मॉल टी स्मॉल टी, क्योंकि ये रिसेसिव है तो ये प्योर ड्रॉफ है, इसके लिए ये आएगा। और साथ में आपके पास ये रिंकल सीड प्रोड्यूस कर रहा है तो यहाँ पर ये स्मॉल आर स्मॉल आर आएगा। तो ये आपके पास इसका जीनोटाइप है। इसके अंदर से जो भी गैमीट्स बनेंगे वो इस तरह से होंगे। अगर यहाँ पे दोनों स्मॉल टी में से कोई एक स्मॉल टी आ जाएगा और यहाँ से दोनों स्मॉल आर में से कोई एक स्मॉल आर आ जाएगा। तो ऐसे ही ये आपके पास दूसरे भी जितने भी बनेंगे स्पर्म्स या फिर ओवम, अगर ये फीमेल होगा तो क्या बनेंगे, ओवम बनेंगे। तो गैमीट्स जितने भी बनेंगे वो किस तरह के, इस तरह के गैमीट्स यहाँ पर बनेंगे। अब इनकी जब क्रॉस पॉलिनेशन होगी, यानी कि यहाँ पर जब क्रॉस होगा तो फिर आपके पास एफ वन जनरेशन के अंदर जो प्लांट्स आएंगे वो ये प्लांट्स होंगे। किस तरह से, यहाँ से कैपिटल टी आएगा, यहाँ से स्मॉल टी आएगा, तो ये कैपिटल टी और स्मॉल टी, यहाँ से ये कैपिटल आर और यहाँ से स्मॉल आर, तो यहाँ पर कैपिटल आर स्मॉल आर। ये प्लांट्स जो होंगे, क्योंकि यहाँ पर ये कैपिटल टी है तो ये दिखने में प्लांट्स क्या होंगे, टॉल होंगे, क्योंकि टी यहाँ पर डोमिनेंट है और यहाँ पर आर डोमिनेंट है, तो फिर यहाँ पर दिखने में ये क्या होंगे, राउंड, ये क्या होंगे, इनका राउंड सीड होंगे। तो ये टॉल प्लांट्स और राउंड सीड प्रोड्यूस करने वाले, यानी कि ये फर्स्ट पेरेंट डोमिनेंट पेरेंट की तरह ये सारे ऑफ स्प्रिंग यहाँ पर मिल जाएंगे। तो ये एफ वन जनरेशन के अंदर सारे प्लांट्स जो है वो कौन से बने, ये टॉल और राउंड सीड वाले प्लांट्स बने। उसके बाद सेकेंड जनरेशन के अंदर, यानी कि एफ टू जनरेशन के अंदर क्या हुआ कि हमने सेल्फ पॉलिनेशन करवाई टॉल और राउंड प्लांट्स की, यानी कि ये हेट्रोजाइगस जो टॉल और राउंड है, यहाँ पर ये प्योर नहीं होगा, यहाँ पर ये कौन सा प्लांट है, ये हेट्रोजाइगस प्लांट है। जो आपके पास एफ वन जनरेशन के अंदर आया है ये होमोजाइगस नहीं है, ये इम्प्योर कंडीशन में है, ये Dihybrid कंडीशन है। तो जब Dihybrid का दूसरे Dihybrid के साथ क्रॉस होगा तो यहाँ पर ये हमने दिखाया हुआ है, ये आपके पास एक प्लांट है, ये दूसरा प्लांट है। इनके जो गैमीट्स बनेंगे वो गैमीट्स टोटल फोर टाइप के होंगे। तो हेट्रोजाइगस कंडीशन के अंदर डिफरेंट टाइप के गैमीट बन सकते हैं। इसको एक्सप्लेन करने के लिए लॉ ऑफ सेग्रीगेशन भी आपके पास मौजूद है। तो सबसे पहले अगर हम इसके गैमीट्स यहाँ पर बना के देखें तो ये आपके पास है कैपिटल टी और स्मॉल आर, यहाँ पर कैपिटल आर और स्मॉल आर। तो इस तरह से यहाँ पर अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर इन दोनों में से कोई एक आएगा और इन दोनों में से भी कोई एक आएगा। तो हर कैरेक्टर के लिए, दोनों कैरेक्टर के लिए एक एक आपके पास क्या होगा, अलील होगा। तो अगर ये कैपिटल टी आएगा और ये आपके पास कैपिटल आर आएगा तो फिर यहाँ पर कौन सा प्लांट बनेगा, कौन सा गेमिट बनेगा, कैपिटल टी और कैपिटल आर वाला। तो ये एक गेमिट बन गया जो कि यहाँ पर फर्स्ट गेमिट है। अगर यहाँ से आपके पास फर्स्ट प्लांट में से यहाँ से आपके पास ये कैपिटल टी आएगा और यहाँ से स्मॉल आर आएगा तो फिर आपके पास क्या बनेगा, ये कैपिटल टी स्मॉल आर. यहाँ से ये स्मॉल टी आएगा और यहाँ से कैपिटल आर आएगा तो फिर क्या बनेगा, स्मॉल टी और कैपिटल आर। तो ये तीसरा गेमिट, कितने, तीन गैमीट्स बन गए।
चौथा गैमीट क्या होगा, यहाँ से स्मॉल टी आएगा, यहाँ से स्मॉल आर आएगा, तो ये आपके पास क्या बनेगा, स्मॉल टी स्मॉल आर, ये चौथा गैमीट बनेगा। तो टोटल चार गैमीट्स आपके पास यहाँ पर भी आपको यही गैमीट्स सारे दिख रहे हैं। तो ये चार गैमीट्स एक प्लांट के हैं, ये चार गैमीट्स दूसरे प्लांट के हैं, इन दोनों को क्रॉस करवाएंगे तो डिफरेंट कॉम्बिनेशंस आपको मिलेंगे प्लांट्स के। अगर ये जो है यहाँ से आपके पास एक गैमीट, ये गैमीट इसको फर्टिलाइज़ करेगा तो यहाँ से कोई प्लांट आपको मिलेगा। अगर आपके पास हो सकता है ये जो है ये किसी और को फर्टिलाइज़ करे, या फिर ये आपको इसको फर्टिलाइज़ करे, या फिर यही जो है ये इसको फर्टिलाइज़ करे। हो सकता है ये जो गैमीट है ये इसको फर्टिलाइज़ करे, या ये गैमीट इसको फर्टिलाइज़ करे। तो ऐसे बहुत सारे जो कॉम्बिनेशन है वो बन सकते हैं। तो टोटल 64 कॉम्बिनेशन इनके बन सकते हैं, इसीलिए आपको 64 टाइप के प्लांट यहाँ पर दिखेंगे। जीनो टाइप के हिसाब से टोटल कितने प्लांट्स होंगे यहाँ पर 64 जो है, सिक्सटी फोर नहीं बल्कि यहाँ पर सिक्सटीन कॉम्बिनेशन होंगे, सॉरी सिक्सटीन कॉम्बिनेशन यहाँ पर आपको प्लांट्स के मिलेंगे। और टोटल सिक्सटीन कॉम्बिनेशन के अंदर सभी का जीनोटाइप क्या होगा, डिफरेंट होगा। ये नंबर नहीं बता रहे हैं, यहाँ पर टाइप्स बता रहे हैं कि सिक्सटीन टाइप के जीनोटाइप वाले प्लांट यहाँ पर मिलेंगे और उनका फिनोटाइप के हिसाब से जो है वो आपके पास तकरीबन प्लांट्स जो है वो सेम होंगे और थोड़े से डिफरेंट होंगे, यानी कि चार टाइप के फिनोटाइप यहाँ पर आपको दिखेंगे। जीनोटाइप के हिसाब से सिक्सटीन होंगे प्लांट्स, सिक्सटीन टाइप होंगे प्लांट्स के, जबकि फिनोटाइप के हिसाब से देखने में हमें जो है वो चार टाइप के प्लांट्स मिलेंगे यहाँ पर। तो अब उनको देखते हैं किस तरह से ये होंगे। तो यहाँ पर यहाँ पर जो गैमीट्स आपको दिख रहे हैं, ये गैमीट्स यहाँ पर लिखे गए हैं, ये आपके पास नहीं है, इसको आप काटते हैं। बाकी यहाँ पे जो ये आपके पास गैमीट्स दिख रहे हैं, ये सारे गैमीट्स एक प्लांट के हैं। उसके बाद यही सारे गैमीट्स ये दूसरे प्लांट के गैमीट्स हैं, ठीक है। तो अब ये क्रॉस होगा, यहाँ पर ये कैपिटल टी कैपिटल आर इस कैपिटल टी कैपिटल आर को क्रॉस करेगा, तो यहाँ पर आपके पास जो प्लांट बनेगा वो इस तरह का होगा। दोनों तरफ से कैपिटल टी आया है और दोनों तरफ से कैपिटल आर आया है, तो फिर ये प्लांट क्या बनेगा, टॉल और राउंड प्लांट बनेगा। अगर ये वाला आपके पास कैपिटल टी कैपिटल आर जो है इस वाले गैमीट को जब फर्टिलाइज़ करेगा तो फिर यहाँ पर कैपिटल टी कैपिटल, क्योंकि दोनों तरफ से कैपिटल टी आया है और एक तरफ से कैपिटल आर दूसरे तरफ से स्मॉल are आया है, तो एक यहाँ पर स्मॉल are होगा, बाकी सारे कैपिटल होंगे। अब क्योंकि यहाँ पर कैपिटल आर आ गया है तो इसकी वजह से यहाँ पर ये राउंड सीड प्रोड्यूस करेगा, क्योंकि कैपिटल आर यहाँ पर क्या है, डोमिनेंट है, और वैसे भी यहाँ पर टॉल के लिए तो दोनों टी मौजूद हैं, तो ये टॉल प्लांट होगा, तो ये भी टॉल और राउंड होगा, यानी कि इसकी तरह होगा। तो अब तीसरा जो है इसके अंदर भी यहाँ पर कैपिटल टी है और यहाँ पर क्या है, ये स्मॉल टी है, तो कैपिटल टी के लिए ये टॉल बन जाएगा और यहाँ पर कैपिटल आर भी आ रहा है, तो ये राउंड सीड भी प्रोड्यूस करेगा। अगर रिसेसिव के अंदर यानी कि अगर स्मॉल टी स्मॉल टी कहीं पर आ जाएगा तो फिर वो प्लांट कौन सा बनेगा, वो ड्वार्फ प्लांट बनेगा।
और अगर आपके पास स्मॉल आर स्मॉल आर आ जाएगा तो फिर आपके पास वो रिंकल बनाएगा सीड, वरना सारे जो है वो राउंड सीड वाले प्लांट और टॉल प्लांट्स बनेंगे। तो इनके अंदर ये डिफरेंट फिनोटाइप के अंदर बहुत सारे प्लांट्स जो है वो बन गए और इन्होंने देखा कि कितने प्लांट्स जो है वो वही पेरेंटल कॉम्बिनेशन वाले हैं। तो ऐसे हमारे पास टॉल और राउंड जो है वो कितने प्लांट्स हैं, यहाँ पर नौ प्लांट्स जो है वो कौन से हैं, वो वही हैं टॉल और राउंड वाले, यानी कि डोमिनेंट पेरेंटल कॉम्बिनेशन वाले प्लांट्स आपको मिल गए। तो टोटल आपके पास जो है वो कितने ऐसे प्लांट्स हैं, चार और तीन सात और ये दो नौ आपके पास प्लांट्स ऐसे हैं जो कि कौन से हैं, टॉल और राउंड हैं, यानी कि पेरेंटल कॉम्बिनेशन वाले हैं, सेम टू सेम पेरेंट की तरह हैं और दिखने में सेम टू सेम है, लेकिन ये प्योर वाले नहीं है। प्योर वाला जो है वो सिर्फ कौन सा है, एक आपके पास ऐसा है जो कि प्योर पेरेंट की तरह है, लेकिन बाकी सिर्फ फिनोटाइप के हिसाब से वो पेरेंटल कॉम्बिनेशन की तरह हैं। दूसरे आपके पास कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो टॉल हैं लेकिन वो रिंकल सीड प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो ये नॉन पेरेंटल कॉम्बिनेशन है, पेरेंट के अंदर ऐसे प्लांट्स नहीं थे, तो ये आपके पास टोटल तीन प्लांट्स हैं। और कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो ड्रॉफ होकर राउंड सीड प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो ये भी पेरेंटल कॉम्बिनेशन के अंदर नहीं है और ऐसे भी तीन प्लांट्स आपको मिले। और लास्ट वाला एक प्लांट जो कि क्या है, ड्रॉफ और रिंकल्ड है, तो ये पेरेंटल कॉम्बिनेशन है। तो दो जो है अब यहाँ पर एक जो है रिसेसिव पेरेंटल कॉम्बिनेशन आपको मिला है। तो इस एक्सपेरिमेंट से हमें पता चला कि Dihybrid cross के अंदर फिनोटिपिकली न्यू प्लांट्स जो है वो आपको मिलते हैं। Plants with non parental combination जो है वो भी प्रोड्यूस होते हैं, यानी कि ऐसे प्लांट्स जो कि पेरेंट की तरह नहीं है वो पेरेंट से डिफरेंट प्लांट्स भी यहाँ पर बनते हैं। पेरेंट क्या थे, पेरेंट अगर आप देखें तो यहाँ पर टॉल जो है, टॉल और राउंड ये एक पेरेंट था, और दूसरा कौन सा पेरेंट था वो यहाँ पर ड्रॉफ और रिंकल्स ये आपके पास दूसरा पेरेंट था। तो इनसे जो है कुछ ऐसे प्लांट बने जो कि क्या थे, टॉल थे और वो रिंकल सीड प्रोड्यूस कर रहे थे। कुछ ऐसे भी प्लांट्स बने जो कि क्या थे, ड्रॉफ थे लेकिन वो राउंड सीड प्रोड्यूस कर रहे थे। तो ये जो है ये कुछ नए कॉम्बिनेशन यहाँ पर मिले आपको, और ये जो है यहाँ पर अब एक्सप्लेन होगा किससे, लॉ से। एक लॉ जो है वो मेंडल ने दिया था। अब यहाँ पर कुछ जैसे कि आपके पास round seed produce produce round like parent they produce wrinkle seed, जो कि टॉल जो थे वो क्या प्रोड्यूस कर रहे थे, राउंड सीड, लेकिन यहाँ पर कुछ टॉल जो थे वो रिंकल सीड प्रोड्यूस कर रहे थे। As well as similarly dwarf plant do not produce wrinkle seed. यहाँ पर ड्रॉफ जो है वो पेरेंट के अंदर ड्रॉफ क्या थे, वो रिंकल सीड प्रोड्यूस नहीं कर रहे थे। ड्रॉफ जो है वो रिंकल सीड प्रोड्यूस कर रहे थे। एक मिनट, ड्रॉफ प्लांट जो थे वो पहले तो रिंकल सीड प्रोड्यूस करते थे किसमें, पेरेंट के अंदर, लेकिन अब वो जो है कुछ ऐसे ड्रॉफ प्लांट हैं जो कि राउंड सीड प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो ये नॉन पेरेंटल कॉम्बिनेशन है। Mendel found that parental and non some non parental combination जो है वो एफ टू जनरेशन में उसको मिले, और उनका जो रेशियो था, अगर टोटल सिक्सटीन प्लांट्स हैं तो उनका रेशियो था नाइन अपॉन सिक्सटीन किसका, पेरेंटल कॉम्बिनेशन का, और ऐसे प्लांट जो कि क्या थे, टॉल और राउंड थे, यानी कि ये डोमिनेंट पेरेंटल कॉम्बिनेशन, इसको हम कहते हैं डोमिनेंट पेरेंटल कॉम्बिनेशन।
क्योंकि ये दोनों कैरेक्टर डोमिनेंट हैं और ये पेरेंट के अंदर दोनों मौजूद थे, यानी कि ये डोमिनेंट पेरेंटल कॉम्बिनेशन है और ऐसा कॉम्बिनेशन नाइन अपॉन सिक्सटीन मिला। जबकि दूसरा एक ऐसा है जो कि क्या है, यहाँ पर एक डोमिनेंट है और दूसरा रिसेसिव कैरेक्टर है, ये नॉन पेरेंटल कॉम्बिनेशन है, ये पेरेंट के अंदर मौजूद नहीं था, तो इसका ये आपके पास मिला थ्री अपॉन सिक्सटीन। और तीसरा है टॉल और राउंड, ये ये भी पेरेंट के अंदर नहीं था, ये आपको मिला थ्री अपॉन सिक्सटीन, यानी कि दो non parental combination three ratio three के अंदर आपको मिले। और एक था टॉल प्लांट जो कि रिंकल सीड प्रोड्यूस कर रहा था, ये बिल्कुल पेरेंटल कॉम्बिनेशन है, लेकिन इसे हम कहते हैं रिसेसिव पेरेंटल कॉम्बिनेशन, क्योंकि ये दोनों कैरेक्टर यहाँ पर सॉरी टॉल नहीं आएगा, यहाँ पर टॉल और यहाँ पर टॉल काट दें, यहाँ पर दोनों में ड्रॉफ लगा दें, क्योंकि ये ड्रॉफ प्लांट और रिंकल सीड प्रोड्यूस करने वाले थे। तो ये आपके पास क्या थे, ड्रॉफ और रिंकल, ये पेरेंटल कॉम्बिनेशन है जो कि रिसेसिव पेरेंटल कॉम्बिनेशन है, और ये आपको मिला वन अपॉन सिक्सटीन। इसको आप टेबल के अंदर जो क्रॉस है उस, उससे भी मैच करके इस रेशो को देख सकते हैं। ये जो रिजल्ट्स मिले इसने मेंडल को जो है यहाँ पर एक लॉ देने पे जो है वो मजबूर किया, यानी कि यहाँ पर ये इस रिजल्ट्स की वजह से मेंडल ने एक लॉ दिया। उस लॉ को हम कहते हैं law of independent assortment, जो कि बताता है कि factors of assorted traits are independent in their inheritance. यानी कि असॉर्टेड ट्रेड्स यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं हम, अगर दो ट्रेड्स को यहाँ पर देख रहे हैं तो एक आपके पास टॉल है और दूसरा क्या है, राउंड है, यानी कि एक हाइट का है दूसरा सीड शेप का है। तो ये दोनों कैरेक्टर्स आप जो असॉर्टेड हैं, दो, दो एक दूसरे के साथ हैं, वो एक दूसरे पे डिपेंड नहीं करते, एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हैं Inheritance के दौरान। यानी कि जो आपके पास कैपिटल टी और अगर दूसरा कैपिटल टी है और साथ में आपके पास यहाँ पर स्मॉल कैपिटल दोनों कैपिटल आर हैं, तो ये दो आर जो हैं ये दो टी पे डिपेंड नहीं कर रहे हैं। अगर ये आर जो है ये किसी स्मॉल टी वाले के साथ जाना होता तो ये चला जाएगा कभी, क्योंकि ये एक दूसरे पे डिपेंड नहीं कर रहे हैं। और हो सकता है यहाँ पर कभी स्मॉल are आ जाए जिसके साथ ये कैपिटल टी भी जा सकता है, तो हो सकता है यहाँ पर डिफरेंट कॉम्बिनेशन आपको दिख सकते हैं और ये आपके पास इस लॉ की हेल्प से हमें समझ में आता है। Member of one pair of gene segregate independently to the other, यानी कि एक जीन जो कि आपके पास हाइट की है और दूसरी जीन जो कि क्या है सीड शेप की है, इनके जो मेंबर्स हैं ये एक दूसरे पे क्या हैं इंडिपेंडेंट हैं सेग्रीगेशन के दौरान। यानी कि जब ये सेग्रीगेट होंगे तो ये एक दूसरे पे ये दोनों ट्रेड्स डिपेंड नहीं कर रहे, दो कैरेक्टर्स के जो जीन है ये इनके अलील एक दूसरे पे डिपेंड नहीं कर रहे और ये डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन के अंदर आपको मिल सकते हैं। तो ये भी आपको यही लॉ जो है वो समझाता है। और इस तरह से आपने पहले देखा भी एक एग्जांपल के साथ जो कि ये पूरा क्रॉस था जिसको हमने समझा। उसके बाद ये एक्स्ट्रा रीडिंग मटेरियल के तौर पे आपके पास एक छोटी सी एक्सरसाइज है, इसको आप सॉल्व कीजिएगा और अगर आपको समझ में नहीं आ रही तो कमेंट करके बताएं, ताकि इस पर एक अगर हम नेक्स्ट वीडियो में भी हो, हो सकता है इसको इंक्लूड कर दें, नेक्स्ट वीडियो में हम इसको शामिल कर देंगे या फिर हम इसके लिए एक छोटा सा शॉर्ट बना के ये आपको सॉल्व करवा देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।